हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल मूबाइल रिपेर ट्रिक आज की इस वीडियो में हम वीवो वाई-19 को अनलॉक करना बताएंगे हमारे पास यह कस्टमर का फोन आया है और वह इसके उपर जो है लॉक लगा करके भूल गया है तो हमें इसका लॉक खुलना है देखि करेंगे न सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइगन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए तो इसको सबसे पहले हम स्विच आफ करेंगे और हम इसको अनलॉक करेंगे अल्टीमिट मॉल्टी टूल के एम्टी क करने के बाद देखिए राइट इन साइट पर एक टैब है यहां पर यह रीबूट टू मेटा तो मैं इसे मेटा मोड में जो है फोन को अन करूंगा यह इस पर रीबूट पर क्लिक किया और बिना कोई बटन दवाए यह देखिए मैंने इसके अंदर यूस्वी केबल लगा है कि फोन हमारा वैसे करने टोच चुका है क्योंकि देखिए यहां पर मीडिया टेक का जो आ गया है लेकिन अभी इसका पूर्ट इस्टेबल नहीं हुआ है मेटा का उसके लिए हमें कुछ सेगंड के लिए वैट करना पड़ेगा देखिए यह इसका मीडिया टेक यूएसबी वी कॉम एंड्रोइड 6 यह पोर्ट इसका बन गया है और इस्टेबल हो गया है अब हमें यहां पर लिखा हुआ फ्यक्टरी रिसेट टू मेटा इस पर जस्ट क्लिक करना है कि यह देखिए मैंने इस पर क्लिक किया डिवाइस पायत उसको मिल गया है मेटा मूड़ का यह देखिए रिडिंग इंफरमेशन सीप्यों एम्टी 6768 यह देखिए फोन फ्रेक्टरी रिसेट हो चुका है इसके बूट होने तक हमें इंतियार करना होगा जब हम किसी फोन का अनलॉकिंग के कमांड देते हैं तो उसे थोड़ा सा ओन होने में टाइम लगता है यूएस्बी केबल हम निकाल सकते हैं उसकी जरूत नहीं है यह देखिए यह फोन अन हो गया है देखिए इसको मैं अभी आगे बढ़ाता हूं वेलकम स्क्रीन से कर देखिए बढ़ाता है कर देखिए इस फोन में कस्टमर की जीमेल की आइडी नहीं लगी थी इस वज़े से इसके अंदर एफार्पी लॉक नहीं आया और डारेक्टल अनलॉफ हो गया है और एफार्पी के लिए मैं अलगस एक वीडियो बनाँगो उसमें आपको इसके अफार्पी खुलना ही बताँगो किस तरह से मैं फार्पी खुलते हैं वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए किस तरह की वीडियो हम बनाते रहते हैं थैंक्स फॉर वाचिंग